Mahindra ने रिसेंटली अपनी न्यू जेन स्कॉर्पियो को रिवील कर दिया है, जिसका नाम SCORPIO-N रखा गया है, जो कि 27 जून को इंडिया में लॉन्च होगी। और ये SCORPIO OLD SCORPIO को रिप्लेस नहीं करेगी, बल्कि पुरानी वाली SCORPIO स्कॉर्पियो क्लासिक नेम से भारत में मिला करेगी। तो इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं स्कॉर्पियो की सात ऐसी चीज़ें जो पुराने वाले स्कॉर्पियो से बेटर हैं और डिफरेंट हैं। तो वीडियो में बने रहिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। तो आइए पहली चीज़ मैं बताता हूँ आपको, बेटर सेफ्टी। आपको तो पता ही होगा कि OLD SCORPIO सेफ्टी के मामले में काफ़ी पीछे थी अपने सेगमेंट में, बट NEW SCORPIO-N एकदम न्यू प्लेटफॉर्म पर बनाई जाएगी। ये वही प्लेटफॉर्म है जिसमें अभी हाल फिलहाल थार और XUV700 बनते हैं। इस प्लेटफॉर्म को थोड़ा बहुत माइनर से ट्वीक और चेंजेस करने के बाद स्कॉर्पियो को भी बनाया जाएगा। तो अब आप समझ सकते हैं कि ये स्कॉर्पियो कितनी ज़्यादा सेफ होने वाली है। और 5 स्टार सेफ्टी के अलावा NEW SCORPIO में आपको 6 airbags, electronic stability program, traction control, hill assist, roll over mitigation, EBD और बहुत सारे न्यू फीचर्स मिला करेंगे, वो भी सारे वेरिएंट्स में। OLD SCORPIO के कंपेयर में NEW SCORPIO काफ़ी ज़्यादा सेफ होने वाली है। स्कॉर्पियो के क्रैश टेस्ट सेफ्टी को लेकर हमने एक वीडियो बनाई है, जो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है बेटर इंटीरियर एंड फीचर्स। अगर पुरानी स्कॉर्पियो देखें तो वो बाहर से काफ़ी मस्कुलर और स्टाइलिश लगती है, लेकिन अंदर से वही ओल्ड वाली फीलिंग आती है। लेकिन अब NEW SCORPIO-N में आपको पूरा कंप्लीट इंटीरियर चेंज मिलेगा, इसमें कुछ भी पहले जैसा नहीं मिलेगा। जैसे कि आपको NEW SCORPIO में 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, semi digital instrument cluster, dual zone climate control, tyre pressure monitoring system, hill descent control, ventilated seats, cruise control, 360 degree camera, best sound quality in segment, wireless charger, Android Auto, Apple CarPlay और बहुत सारे न्यू फीचर्स। तो आप देख सकते हैं कि NEW SCORPIO काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक और फीचर से भरी हुई होगी। आगे बढ़ते हैं और बेटर सीट कैपेसिटी और स्पेस के बारे में बात करते हैं। पुरानी स्कॉर्पियो में आपको थर्ड रो में साइड फेसिंग सीट्स मिला करती थी, जो कि फोल्ड भी हुआ करती थी, बट NEW SCORPIO-N में आपको थर्ड रो में फ्रंट फेसिंग सीट्स मिला करेंगी, same as XUV700। इन सीट्स के होने से SCORPIO-N में स्पेस और कंफर्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। आगे बढ़ते हैं और फोर्थ नंबर इंजन ऑप्शन की बात करते हैं। तो OLD SCORPIO में आपको डीजल इंजन ही मिला करता था, लेकिन NEW SCORPIO-N में आपको पेट्रोल प्लस डीजल दोनों ऑप्शन मिला करेंगे और वही थार या XUV700 के इंजन कैरी किए जाएंगे, लेकिन इनको ट्यून किया जाएगा हाई परफॉर्मेंस के लिए। मैनुअल ट्रांसमिशन तो आपको स्टार्टिंग में मिलेगा ही, लेकिन कुछ समय बाद आपको इसमें ऑटोमेटिक भी मिलना चालू हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और ट्रांसमिशंस की बात कर लेते हैं कि आपको फोर बाई टू मिलेगा या फोर बाई फोर मिलेगा।
तो आपको इस गाड़ी में फोर बाई टू और फोर बाई फाइव दोनों मिलने वाले हैं, वो भी बहुत सारे अलग अलग वेरिएंट्स में। इसी बात से सोचिए आपकी Mahindra ने इस बार SCORPIO-N में कोई कमी नहीं छोड़ी है। जो भी पॉसिबल फीचर्स होते थे या टेक्नोलॉजी होती थी, सब Mahindra ने स्कॉर्पियो में डालने की कोशिश की है ताकि ये सच में big daddy of all SUV बन पाए। एक्सटीरियर और मॉडर्न फीचर्स की बात करते हैं तो old scorpio के हिसाब से आपको NEW SCORPIO काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न और स्टाइलिश लगने वाली है, जो कि आपने अभी तक वीडियोस, टीजर या इमेजेस में देख ही लिया होगा। इस बार आपको NEW SCORPIO-N में new chrome grille, new bumper, new projector headlamps, LED fog light, new stylish LED tail light, turn indicators, electronically adjustable ORVMs, electric sunroof, auto headlamp और वाइपर, ये सारे फीचर्स मिला करेंगे सारे वेरिएंट्स में, वो भी एग्रेसिव प्राइस में। आगे बढ़ते हैं और लास्ट पॉइंट की बात करते हैं जो है कि लोअर प्राइस। SCORPIO-N की प्राइस काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज करने वाली है हम सबको, जैसे कि XUV700 ने किया था। इस गाड़ी को Mahindra वाले XUV700 से सस्ता रखने वाले हैं। करीबन 10 से 11 लाख में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी और 20 से 22 लाख में इसका टॉप एंड वेरिएंट भी आपको मिला करेगा। अब देखते हैं 27 जून को Mahindra इस गाड़ी को क्या कमाल प्राइसेस में लॉन्च कर पाती है और क्या-क्या इसमें और नए फीचर्स ऊपर मिल पाते हैं। तो ये थे वो 7 रीजंस जिनकी वजह से पुरानी वाली स्कॉर्पियो से ज़्यादा बेटर है नई वाली स्कॉर्पियो। ऐसी वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और सपोर्ट कीजिए, ताकि ऐसा ही कंटेंट मैं आप तक रोज़ लेके आ सकूं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि जल्दी से मैं SCORPIO-N खरीद कर आपके अपने चैनल पर रिव्यू करके बता सकूं। तब तक के लिए बी सेफ।